कानपूर के एक डांस अकैडमी में छात्राओं का यौन शोशर वा असलील वीडियो बना कर उन्हें ब्लैक मेल करने का संसनी खेज मामला सामने आया है पुलिस को डांस टीचर के मुबाइल में 14 अलग अलग किशोरियों के अशलील वीडियो और हजारो तश्वीरे मिली है ये सभी छात्राओं कानपूर के नामी स्कूल में पढ़ती है एक छात्रा ने जब अपनी मा के अकाउंट से 19,000 रुपए ट्रांसफर किये तब ब्लैक मेलिंग की डर्टी गेम का खुलासा हुआ परिजनों की तहरीर पर पुलिस ने आरोपी के खिलाफ एफ आई यार कर जेल भेज दिया गोविन नगर थानाद प्रभारी रोहित तिवारी ने बताया कि दबॉली एफ ब्लॉक में आर्रियन सोनी उर्फ हिमांशु सोनी की अर्बन डांस अकैडमी है उसने इलाके की 14 साल की छात्रा का पहले अश्लील वीडियो बनाया फिर उसे वाइरल करने की धमकी देकर उससे शारर एक संबंद बनाते हुए पॉन्ड बना लिया इसके बाद ब्लैक मेल करते हुए अपने दोस्त के खाते में 19,000 रुपे मंगाए अब यह एक प्रात्न पत्र साइबर सेल में अपने क्राम बैंच का साइबर सेल है उसमें प्राथ हुआ कि एक महिला ने यह प्रात्न पत्र दिया कि उसके अकौंट से करीब 19,000 रुपे फ्राउड के थूप इसी अकांट में ट्रांजक्शन हो गया है इस पर जब इन्वेस्टिगेशन करी गई तो एक व्यक्ति का नाम प्रगाश में आया है जस्वन्त जो जिससे जब जानकरी करीगी तो उसके द्वारा यह बताएगे कि एक व्यक्ति है आरेन सोनी जिसनों उसको यह बताया था कि यह उसके जो दान से जलाता है उसकी फीस का पैसा है और इसलिए खाते में आया है उसनों पैसा विड्राव करके उसको दे दिया जब आरेन सोनी से इस संबन में पूश्टाच करी गई तो उसमें यह तत्य सामने आए कि यह वह जिन बच्चियों को डान सिखाता था उनको अभी द्दारा धंका कर उनका अपराद उनके साथ जो है यह आण्शोशन करते हुए आपराद करते हुए वीडियो बनाता था और फिर उस वीडियो के आधार पर उनको ब्लैक्मेल करके उनसे और प्राप्त हुए हैं अभी दक के इन्विस्टिकेशन में यही बच्ची के साथ उसने यह अपराथ करा था ब्लैक्मेल वाला पैसे बाकी जो है जो बाकी तीन बैच्चों के बारे उसने और पूस्तास के प्राप सम्यान प्थिल आएं जिनके संबंद में विदिक अरवाई में तोटल एक अभी वीडियो के संबंद में कोई जानकारी नहीं है वह चलिभ यह जानकारी है कि विद्वार्ण बनाए गए और मोबाइल के में ही कैप्शर करें उसकी गल्पेंट